हिरा आपसे मिलने के लिए बस्ती के लोग आये हैं क्या हुआ तुझे रोकना होगा किसको एरिया कर्पूरेशन स्कूल में जो तुम आतंग फैला रहे हो वो स्कूल गरीब बच्चों के लिए मंदिर है और तेरे गुंडे वहाँ जाकर आतंग मचा रहे हैं वो कोई पत्ते खेलने का क्लब नहीं है या दारू पिने का बार नहीं है गरीब बच्चों के लिए जहां पर खाना बनता है उस जगा को तुम लोगों ने दारू का आट्डा बना दिया तुम लोगों को ये सब रोकना होगा अरे वो एक इंस्टिटीशन है उसे तुम लोग ने प्रॉस्टिटीशन का अड्डा बना दिया एक पवित्र जगा को पवित्र कर दिया इसे रोकना होगा नहीं रूका तो कलेक्टर से तेरी कंप्लेंट कर दूगा तेरे खिलाफ हजार लोग दस्तखत करने के लिए तयार है किसी पुलिस वाले ने भी कभी हमारा साथ नहीं दिया इसलिए हम आपके पास आये हैं आपको कुछ करना होगा कि मैं कमिशना ओफिस से जैगोपाल बोल रहा हूं शहर के अंदर पंदा लोगों का इन काउंटर लिस निकला है जिसमें तेरा नाम भी है हो सके तो कुछ दिनों के लिए अंडरगांड हो जा तेरी यह हिमत तु जानता है किस्ते बात कर रहा है तेरे डिपार्टमेंट में अगर कोई मर्द है तो अब भी काभी मेरे एरिया में बेश जातू हीरा हमारे एरिया में पुलिस आईए हीरा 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 है अभी तक किसी पुलिस वाले के हिमत नहीं हुई की जो मेरे पास यहां यहां है मगर तू आ गया कैसी जो मैं यहां यां कि कितन आ की टि déc हुज stretches हुग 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 ह bran हुग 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 report हुग हुट हाओ हаются ऐा拜拜 एम उबंहों झाल ए हुट हाइ! प्रीज! आपाँ! पुष। ढफ्र कुष। भौ… झाइ! भौ…… आ чиक! रफ… आा!! तुने गण उठा ली किया तू मुझे मारेगा मारेगा तू मुझे कौन है तू बोल है तू पुलिस वाला है क्या अगर तेरे पास एक फोटी सेन भी हो तो तेरी हाथ खुटने से नीचे है समझा यूमर रैट्स कमिशन के बारे में जानते हो गुटने से उपर थोड़ी से भी खरो चाही तो इंक्वाइरी के नाम पर तेरे लोग ही तुझे अंदर कर देंगे डिपार्टमेंट ने पुलिस वालों को गन जिस तरह से दिया जैसे कि बच्चे को मुँ में निप्पल देते हैं चूट सकता है लेकिन खा नहीं सकता चूप चाप से गान अंदर राख गलती से भी गोली चल गई तो उसका भी हिसाब देना पड़ेगा अब तो तुझे समझ में आई ही गया होगा अगर तुम्हें अपनी जान प्यारी है तो चूप चाप बच्चे की तरह मेरे पैरों में गिर कर माफी मांग लो अब तु जान ले मैं पुलिस वाला नहीं हो तु पुलिस नहीं है देवा जानो पुलिससका की जान साथ कॉलिस का भी यहीं होग तु driver पुछ की राऊन प्यारी होगा जाना आए जिल लवार्या लवार्या गंड मेटल क्रिस्टल बॉड़ी चिक उसलाविया में बनाया है एट एमें बुलेट रेंज थार्टी फीट सर आपने कमाल कर दिया भोला कनफार्म यह वही है वही है वही है सर इसलिए आप घूम घूम कर देख रहे थे यह गली का वही गुंडा है जिसे बच्चा बच्चा जानता है खोलो उसके घुट्नों को काटकर पीपरवेट बना दूगा है कुटते को कहा ले जा रहे हो वह कहां लेके जा रहा है कुछ ने सर् कुछ ने सर् मैंने टेंशन गोल दिया, वो कौन है उसे पहचान कभी पकड़ने ही बारा, मैं बहुत परिशान हूं, सुनो, फोटो मत खिचो और इसे पोस्टमाटम के लिए भेजो, आ रहा हूं, आ रहा हूं, इस वोट पांडे मैं तुझे पकड़ने के लिए आ रहा हूं आखों में का जल है होथों पे लाली आखों में का जल है होथों पे लाली आखों में का जल है होथों पे लाली नागिन सी लहराएं जुफे तेरी काली आखों में का जल है होथों पे लाली देखा तुझे देखा है जब से मैंने ओगोजी निन्द आखों से अब तो गई तुने कर दिया मेरे दिल का ये घर खा दी आखों में का जल है होथों पे लाली नागिन सी लहराएं जुफे तेरी काली आखों में का जल है होथों पे लाली माना वो फूंका हिल नगा हूं मैं दिल पे चलाई है इसने छूरी रे धर्त हिला दे ये कगन हिला दे उचड़ हुए गुल्शन में फूल खिला दे ये ये फूल किला फूल किला फूल किला फूल किला फूल किला दे दिल की कश्टी है अब तेरे हाथों में जागा हूँ तेरी आदों में रातों में बदले तू अपनी आखों में तेरे दिल में ही मेरे प्यार की मंजिल है आखों में का जल है होटों पे लाली नगिंसी लहरा ये जुपे तेरी काली आखों में का जल है होटों पे लाली आखों में का जलग है होटों पे लाली तरताना इस दिल को सुनले तु ए गोरी हमको लगते हाजारों कोईट के जटके सामने आके जब तेरी कमर ये मडग दिल मेरा रहन अब चाबू में आजा आजा अब तु मेरी बाहों में आखों में का जलग है होटों पे लाली नगिंसी लहरा ये जुपे तेरी काली ए आखों में का जलग है होटों पे लाली आँखो में काज है क्या है तेरे दिल में आज हमको तू बता दे ना जुख है मेरा दिल इसे ना सजा दे आँखो में काजल है होठों पे लाली तेखा तुझे तेखा जब से मने गोरी निन्द आजो है अब तो गई तुने कर दिया मेरे दिल का ये घर काली आँखो में काजल है होठों पे लाली आँखो में काजल है होठों पे लाली आँखो में काजल है होठों पे लाली बेटा तुमने हमें खुश करने के लिए जूमा नाचाग आया हमें बिलकुल विश्वास नहीं हो रहा है आप जैसे मेहनत मजूरी करने वाली लोगों ने याद से मुझे इस तियोहार में बुलाया इसलिए मैं आपका दिल से शुक्र गुजार हूँ कैसे हो देवा अचाओ सर कुछ बोलने आया हो क्यों नहीं बोलेगा उदर खून किया यहां नाच रहे हो आप क्या बोल रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रहे है बहुत बड़ा एक्टर है तू हम सब जानते हैं एक छोटी मचली को शार्क मचली बनाने वाला है तू मैं जानता हो तूने हीरा का खून किया है तेरे किलाब कोई भी आदमी गवाही नहीं देगा यह तू अच्छी तरह जानता है तूने अपना काम कर दिया मुझे उंगल हाल में खाना खाकर जाओगे तो खूशी होगी मुझे मैं तो नहीं खांगा सर थक मैं बोल रहा हूँ ना आप जाकर खाना खालीजिए तुम चिलाओ मत अपने साप को बुला तुम्हें कहा ना अपने साप को बुला आज इसका फैसला हो जाना चाहिए तभी हम खाना खाएंगे फैसला बाद में हो जाएगा पहले आप जाकर खाना खाये भाई जरूर आएग तुझे पुछने वाला कोई नहीं ऐसे लगता है क्या तुझे यहां आके पूरे तीन दिन हो गए पता है ना तुम यहां नहीं आया इसलिए दो दिन से यह लोग स्ट्राइक पर हैं कि अंसारु आपलोग मुझे माफ करतो। क्या शारी वारी कल से एक फोन भी नहीं किया तुमने। तुम्हारे विना हमें देखने वाला कोई नहीं है इसलिए नहीं ब्रें। तुझे विना देखर रह नहीं सकते करें। मेरे खुद के बेटे ने मुझे अलग कर दिया लेकिन यहाँ पर मेरा ही नहीं सबी का बेटा बन कर ख्याल रख रहे हो हमानात बन कर यहां आएं अगर हमें कुछ हो गया तो कौन देखी गा हमानात की तरह माना नहीं जात है यह क्या मा क्यों एसे उल्टी सीरी बाते करें एक बार स्वाडी बोल दिया ना मैंने दुपारा एसे गलती नहीं होगी चलो चलकर खाना खाते तायाग तंदयाग इरप्पवने उयराग उनर्वाग कलंदवने एकड़ काना अरसीले एंगर पेले यल्टिनाई एकड़ कात्कुं पेले इन एंट्रुंदीय सेगिराई एंगन उरव गल्ल्ला मुझ्दम्दार् उन्ने विडवु मुयरत्थिल एदुपु मिल्लै उन्ने विडवु मरुगिनिल एदुपु मिल्लै प्रिवेट्टल एंगलुक्कों यारुमे निरुकुम्मरै उन्ने पाडिलुओ पाडिलुओ, पाडिलुओ खाना शुरू करो अरे भाई, एक जरूरी काम है बताओ इंडियन हॉस्पिटल के डॉक्टर लोग है न, वो मेडिकल कैम्प चलाना चाहते हैं वो हमारे आश्रम में कैम्प लगाना चाहते हैं यह तो बहुत ही अच्छी बात है लगाने दोने, अच्छा वो कहाँ पर है कौन? वही हाब बोई, अपना पागल अटेंडर है हड़ो, हड़ो, हड़ो हड़ो, हड़ो हड़ो, हड़ो नमस्ते मेरे प्यारे बॉडिगाट तुम लोग कैसे हो, जहां लोग नहीं भी होते हैं वहाँ भी तुम लोग हड़ जाओ, हड़ जाओ कहने लगते हो तुम्हारे इस काम की लगन को देखकर मैं बहुत खुश हूँ मैंने तुम लोगों को बॉडिगाट क्यों बनाया है मुझे कोई भी किसी वज़े से मारना नहीं चाहिए इसलिए मैंने तुम लोगों को अपना बॉडिगाट बनाया है बेवी तुम लोगों से एक रिक्वेस्ट है मासूम लोगों को कभी मत मारना अपने मालिक के लिए मैं जानता हूं कि तुम लोग मेरा कहना जरूर मानों कोन है अभी तक तो सब ठीकी चल रहा है अनिल यह अपना अदनी है छोड़ो इसे क्या बाते रहें कोन है यह लोग यह मेरे बॉडिगाट से आश्रम से जो तुझो पगार मिलता है वो तो कम है इन लोगों को कैसे देगा पाइने के पांच जार की तनका में से तीन अजार इनको दूँगा मेरे तेरे खर्चे के लिए खर्चे के लिए मैं आश्रम से एड्जेस्स कर रहा हूं समझे ए बोडिगाट क्लीनिंग ए पहले मैं काम पर आया हूं फिर मुझसे आगे तुम क्यों जा रहे है अगर बोश को कोई मारने आया तो उसके हाथ कड़ने वाला मैं हूं मैं पहले नहीं जाँगा तो फिर कुन जाएगा हाथ कार सकते हो और मैं अपनी जान दे सकता हूं हां वाव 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 तुम लोग इतने दिन कहां थे अगर तुम लोग शुरू से मेरे साथ होते तो मुझे क्या ऐसा मार खाना पड़ता तुम लोगों के आने से पहले कितनी जगा मार खा चिका हूं तुमसे ज्यादा चलाकी मैं जानता हूँ तेरी चलाकी कच्रे में फेक दूँगा ज्यादा बात करेगा ना तो मैं तुझे चपपल से मारूँगा अबे चुपकर तु तो जूता पहना है तो फिर चपपल से कैसे मारेगा है मेरे बाद नहीं तो क्या मालिक से चपल मांगकर तुझे मारूंगा मेरे सबीरा पूछे ओ तुझे चपल देगा क्या अगर उसने चपल दे दी तो मैं उसे उसी के चपल से मारूँगा अगर तुझे पूछ के चपल देने को तैयार हुए करके लिए अगर मैं चफल मागूंगा तो माली कुझे देंगे माली कुझे चपल देदी जिये माली कि चपल दे दिया अभी मुझे मानने के लिए चंतने जी है तो चैलत परूए इससो चैलते मेन अंगा is आप अजड़ आगा है, पोरी गरी मारे एस लगी को बचाएगा, इस लर्की को बचाएगा, तुह हीरो है, काट डालूगा भाई भाई आप चाकु को नीचे करो, मैं कुछ नहीं करूँगा, नहीं कैसे आत्मे सामी, ये लड़की पर दिन्दहड़े हन्याए और आप चुप चुप देख रहे हैं, आप किस तरह के मर्दों, आपको पैंट की क्या सर्में देख रहे हैं ये लो रख लो मुझे चोड़ दो, आप रोईए मस, ये साथ सचा है, बहादे का कैमरा है, मैं QTV चाही हूँ और ये QTV का बकरा प्रोग्राम चल रहा है, ये भग्मान, मैं तो डरही गया था लड़की के ऊपर अगर अन्याय हो, तो लोग क्या करेंगी, उसके लिए प्रोग्राम है, आपके हेल्प सूपर है सर्माय, आप बाई, आप बाई, बाई शेटा, तुन्हे ठीक से अबरेच किया न माँ, आज आपका जनन दिन है, ये लेजी और मुझे आशिर्वात दीजी मुझे महनत के पैसे में पसीने की खुश्बु चाहिए, मगर खून की बद्बु नहीं मैं तुम्हारा बेटा हूँ माँ तुम्हें गुंडे हूँ मा तुम्हें क्यों हमेशा मुझे गुंडा गुंडा बोलती रहती हो नियाय मांगने के लिए लोग मेरे पास आते है गलत काम करने वालों को सजा देता हूँ इसमें कौन सी बुरी बात है जिसमें गल्ती की है तुछे ढून कर मारता रहेगा और फिर कहता मैं गुंडा नहीं हूँ फिर मुझे क्या करना होगा तुझे बदलना होगा सुनो मा तुम्हारी लिए मैं अपनी जान भी दे सकता हूँ जो मांगो दे सकता हूँ लेकिन बदलने की बात मुझे मत कहो मुझे पूरा यकिन है मैं सही रास्ते पर चर रहा हूँ और मैं किसी भी हालत में किसी के बिलिए ये रास्ता नहीं बदल सकता आप के लिए भी नहीं इसी तरह मेरे भी कुछ नियम है और मैं उन्हें नहीं बदल सकती अभी तुम जाओ यहां से, चले जाओ सुनाई नहीं दिया कैसी हो तुम अपना आराज हो गए न भीया अरे छोड़ो यह सब जन्देशन गैप है, मा तो ऐसी ही होती है ऐसा मत कहो, देखा चाहे तो मा की बात सही है, लेकिन जो मैं कर रहा हूँ वह भी गलत नहीं है भाई, मा तुमसे बहुत प्यार करती है, लेकिन वह सामने दिखा नहीं पाती, अब क्या करे वह भी अरे सुनो, तुम्हें कंप्यूटर चाहिए था ना, दस मिनट में तुम्हें घर पर मिलेगा लेकिन मा अरे तुम तो बहुत अच्छा जुड बोल देती हो, बोल देना तुम्हें प्राइज में मिला था, और सुनो वे न, मांखा ख्यार रखना अरे बचाए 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 क्या रे तू बचाएगा क्या क्या रे ट्रेल आओका देंगे रहा है, मरेगा मरेगा क्या अगर कोई लड़की खत्रिव हो, तो उसे बचाने के लिए कितने लोग आ सकते हैं, हमारा ये पुर्राम इसी बेस पे अधारित है देखो सुनो, आपके लिए एक खेल का प्रोग्राम हो सकता है, लेकिन पब्लिक प्लेस पर ऐसा करना पब्लिक न्यूसन्स है अगर इनको कुछ हो जाता तो इसका जिम्मेदर कौन होता इस वेरी बैड सॉरी सर आइम वेरी सॉरी सॉरी सिस्टर, ये टेमिक किसके लिए है? आइस सुनेल के बेडियानेल, तुमका और तु यहाँ पर कैसे? तु गाउं से ऐसी आग्याक्या कब आया? पी क्या आया है? भाई कल ही आता है अरे भाई लेकिन अब तुझे क्या चाहिये? तुने सही पूच्या मेरी अवरत है ना तेरी बैन मैं उसको अच्छी तरह देखते हुए साधार साल हो गए है अबे तु एक काम कर यहां किसे डॉक्टर से मेरी दुनों आके निकलवा कर साप करा के वहां पर लगवा दे तू अपनी आख को क्या बल्ब समझा है काम करें या ने अबे यह क्या तु मूर्ती की तरह अकड क्यों किया सब लोग अपना अपना काम कर रहे हैं तो यहां गपे मार रहा है कौन है यह मेरा रिष्टेदार है रिष्टेदार कैसे रिष्टेदार वो दरसल मेरा भाई है ना मेरे भाई की औरत है ना मेरी भावी मेरी भावी का ससूर है ना ससूर की बहन का लड़का है लड़के के चाचा का लड़का है दूर के रिष्टेदार के चाचा का लड़का है एसे घूर क्यों रहे हैं आप जरा फिर से बताना इसको एक पर सीधा सीधा बोलने में इतनी तकलीफ हुई तो इसको दोबारा कैसे बोल सकता हूँ बोलना सची सची बोलता हूँ मेरे साले का भाई है ना उसका रिष्टे रख यह साले बाते पहले बतानी क्या यह थी ना मुझे बेवकूप बना रहा है वो तो टाइम पास के लिए सब कर रहता है इमाग खराब है क्या उधर देखिये माजी वॉक्षर क्या है हेलो डॉक्टर आये सर इन लोगों को यह क्या भीमारी हुई है मेरा मतलब गंदा पानी पीने की वज़े से इन लोगों में यह बीमारी फैलती है यह लोग जो पानी पीते हैं उसमें केमिकल चैसे की हाइड्रोकार्बंस, सलफर, फ्लोराइड मिला हुआ है और गर्भुवती महिला भी यही पानी पीती है और उसकी वज़े से इन जैसे बच्चों का जनम होता है इस तरह की कंडिशन होने के बावजुद भी हमारी गवर्मेंट ओफिसर में कोई एक्षिन नहीं लिया है तो फिर हमें चिंदा करके क्या फाइदा अच्छा सुनिया अंगल अब बता सकते हैं बच्चे कहां से आये हैं पास के एक छोटे से गाउं से आये हैं कि क्या कहना चाहते हों आपके फैक्टर के किमिकल का गंदा पानी सीधा नदी में जाकर मिल जाता है इस पानी को गाउ में रहने वाली लोग इस्तमाल करते हैं और आपके फैक्टर में काम करने वाली भी इसलिए मैं चाता हूँ कि आप उसे जल से जल रोग दे एए, बाहर जाओ लोगों को तकलीफ हो रही है और आप बढ़े लिखे हैं सोच समझ कर काम करेंगी तो अच्छा होगा तुम क्या मुझे सिखा होगे यह अंदर कैसे आया जाएगा यह धक्के देके बाहर निकालूँ जा रहाओ सर्थ मैने अपने दिल की बात बता दी और आपने अपनी मर्जी चलताओ नमस्ते वरकर्स टुदे के लिए हम आपका इंटर्व्यू लेने आये हैं आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं आज का दिन दिवाली, रमजान, क्रिस्मस की तरह ही हमारे लिए नया साले तर आपका यूनियन लीडर कौन है? मैं हूँ सर आजाओ हिरह मैं इस कंपरी के अपका साला हूँ अभी अभी अमेरीका सेहाँ बोली हो सर क्या तुम लोग नमस्ते नहीं करते हैं? घत इससलिए हमारे यूनियन लीडर को मारा है इसलिए हमारे यूनियन लीडर को मारा है miston Labas देंग जीज natural क्यों जिलालो तुम लोगे आपकी साले मुझे महरा है साला कोन मेर साला कुछ पो अरा है ऐस दिलें माली व्हारiego एक मिनिट, एक मिनिट मैंने आपके यूनियन लीडर को मारा, इसलिए मैं आप सभी लोग उनसे माफी चाहता हूँ मैंने जो गलती की उसकी माफी मांग ली लेकिन उससे भी बड़ी गलती आप लोग अंजाने में कर रहे हो कौन सी गलती? सही सवाल फैक्टरी में जो विस्टेश केमिकल निकलता है, वो नदी में जाता है वाटर सेंबल से ये पता चला है क्लूरीनेटिड हाइडरोकर्बन जो एक किसम का जहर है इस पानी में मिल रहा है इस पानी को पीने की वज़र से कई ऐसी बिमारिया जो फैल रही है ये बात तुम्हें बताने की लेकिन मैं बता रहा हूँ इस नदी का पानी तुम्हारे परिवार के लोग भी पी रहे है जब इस नदी का पानी पी कर तुम लोगों के बच्चे बिमार पढ़ जाएंगे तब मंदिर जाओगे, हॉस्पिटल जाओगे, मस्जिद जाओगे, भगवान से बिंती करोगे लेकिन वो भगवान तुम्हारी बात नहीं सुनेगा क्योंकि जब वक्त आया था तो तुम लोगों की आखे बंग थी क्या कर रहेते तुम लोग फैक्टर में काम करके पैसे कमा रहे थे लेकिन जिन के लिए कमा रहे थे उन लोगों को तुम लोगों ने हॉस्पिटल पहुचा दिया है बस लेकिन अब हमें क्या करना होगा भाई देख सुन मेरे दोस्त, इस गंदे बानी को साफ करने के लिए एक प्लांट है, देखा जाए तो काईदे से आपके मालिक को वो प्लांट रखना चाहिए लेकिन आपके मालिक ने प्रोजेक्ट रिपोर्ट में हिसाब दिखा कर बैंक से सववा करोड रुपे का लोड लेकर किसी और बिजनस में इन्वेस्ट कर दिया करप्शन से ज्यादा, पोल्यूशन खतरनाक होता है मैंने आप लोगों में से एक आदमी को मारा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है तुम लोग अपने न्याय के लिए लड़ो, तुम्हे समस्या पता है, तुम्हे समस्या पता है यह सिर्फ आपके अकेले के फैक्ट्री की समस्या नहीं है, पूरा भारत इस समस्या से परिशान है अगर तुम लोगों में एक ता है, तो तुम लोग कुछ भी कर सकते हो, मुझ पर भरोसा रखो अब आगे आपकी मर्जी क्लीनिंग प्लांट के लिए लवे लाए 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 ल मैंने तुम्हारे लिए कमभोडिय के कलर फैक्टरी के मालिक के लड़के के साथ hypothes तुम्हारा रिश्टा टे करने की सोची थी मगर तुमने उसे भी मना कर दिया अब मैंने तुम्हारे लिए यह लड़का देखा है जिसके पिकल की फैक्टरी है उसके नाव है तुम्हारे दिल को जीतने वाला वो है कौन ये तो बताओगी मुझे वो एक अनाथ आशन चलाता है यहाँ देखियो इस क्या चल जाएगा साइड एंगल से देखने में खुबसरोफ हैंडसम तो लगता है मैं तुम दोनों के बीच में सॉलिड ब्रिज बनकर रहूंगा है ना गॉंस से उनादूंदी आप हार जाओगे लड़का अलग साइड का है उसे कैसे पाना है मुझे मालू मैं पल भर के लिए कोई हमें प्यार कर ले इंदीखो आश्रम का अटिंगन दा रहा है एक ड्रामा शिरू करो पचा बचा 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 कोई इसे बचा को आई इसे बचा को आई जो है तुम कोन हूं मैं कोई हूं मैं नहीं जानता हूं पिर भी मेरी बात मानो, चारों तरब कहीं भी देखो, दिशाएं दिख रही हैं, किसी भी दिशा में चलो, तुम्हे रास्ता मिलेगा, ये भरी जवानी में मरने की क्यों सो च्री है, आरे, जिंदगी जीने के लिए होती ही, मरने के लिए नहीं, आप बाप मैंने कितनी मैं तुम्हे बचाने आए था, और तुमने मेरी जान बचा ली, बहुत बहुत अन्यवाद, मैडम, सोसाइट क्यों बताओ, आजब, कारण पूछ रहा हूं, तो मेरी तरह रो क्यों रही हो, मुझे पहले जिंदगी थी मेरे बाप बापने, और दूसरी तुमने, हाँ, सिर आपने मुझे बचा लिया, अब आप जाया रहेंगे भवाही रहूंगे, आपको छोड़के नहीं जाओंगे, आपके सिवा मेरी तर्दिके में, अभी कोई नहीं है, मी तो बहुत अच्छा है, साइकोप चलने वाला मैं मेरी तो लोटरी लग गई, सुनो, तुमरा नाम क् पसंद नहीं है, क्या, बोल रहा हूँ, ऐसा बोलना, नया एड्मिशन, कौन हो तुम, अरे, रो मत, रो मत, रो मत, ये क्या है, पुछा तो रोने लगी, जो नहीं रोएगी, एक इंसान की जिंदगी में इतना दुख होगा, तो वो तो रोएगा ही ना, जिंदगी दुखी मेरे सवालों का जवाब दो, बेकार में होश्यारी मत दिखाओ, एक चिल्ला क्यों रहा हो, मैं चिल्ला नहीं रहा हूँ, मेरे सीने का दूख फूट कर बाहर आ रहा है, बाहर आ गया ना, अब क्या मत रहा हूँ, ये लड़की अपनी परिवार के साथ ने वैंद में मंदि जा रही थी, अचानक में का एक्सिडेंट हो गया, और इसका पूरा परिवार खतम हो गया, भगवान की क्रिपा से ये लड़की बजगी और अनाथ की तरह रोड पर खड़ी थी, मैं इसे यहां पर उठा कर ले आया, कहां हुआ ये सब, रोड पर, है मैं जगा के बारे में अधिक है, कितने मजे पेशाप करने का था, एक्सिडेंट कितने मजे हुआ ये मत पूछो, पेशाप कितने मजे करने का था, ये पूछ रहो, आधि हुआ, दोनों काम एक साथ ही हुए थे ना, मैं आपको मार दूँगा, अगर मैं गलाच सोच था तो मंदीर में ले जाके इससे शादी कर लेता, लेकिन मेरे दिल में रहम है, इसलिए इसे यहां लेकर आया, चलो लड़की, मेरे साथ चलो, तु गया नहीं क्या, अभी तुछ से बात करने का फायदा नहीं, मैं सीधा देवा से बात करूँगा, चेक रेडी है, हाँ, रेडी है, नमस्ते, क्या प् कर दो, मैं बैंक से होका रहता हूँ, देखा मैं खडू, देवा ने एक बार में दाखिले की पर्मिशन दे दी, तु इतना सवाल पूछ पूछ कर पागल कर रहा था, तु एक बार गाओ जाब फिर देखता हूँ, सुनले, अभी तक दाखिला ने दिया है, उस गाड़ी का वैन का नमबर नहीं बताया, तो दाखिला नहीं मिलेगा, आज पूरा दिन ये मुझे नहीं छोड़ेगा, बुड़ी को लेकर आओ, तो एक भी सवाल नहीं पूछता है, एक जवान लड़की को लेकर आओ, तो हजारों सवाल पूछ रहा है, वैन नमबर मिला क्या? नहीं! मॉनी सर, बोला, इसने सही में नमस्ते किया या मेरा मजाग उड़ा रहा है? क्या सर, आप सब जानते, मुझे बताना पड़ेगा कि वो मजाग कर रहा था, ये नौर्थ मद्राज का गुन्दा है ना? हाँ सर, चलो उसे देखते हैं, सर, सर, मुझे माफ कर दीजे सर, मैं मा सर, ये हमारी वर्दी से दर के नहीं आया है, जर आप उदर देखिया ना? क्यों रहे हैं? देवा के डर से तु मेरा पैर पकड रहा है? सर, सर, देवा मंदिर नहीं आता है, सर, वो मुझे मारने के लिए मंदिर आया है, अगर उसने मुझे देख लिया तो छोड़े गए नहीं, सर, हीरा के साथ मुझे भी मारने वाला था, सर, लेकिन मैं बच्छे है, एक मिर, उसने हीरा को गोली मारी तुने देखा था, क्या? मैं कैसे भूल सकता हूं, सर, मेरे ही सामने हीरा को गंसे माते पर गोली मारी थी इसने, इस बात को तु कोट में जाके बोलेगा क्या? अगर मैं जिन्दा रहा तो गवाही जरूर दूँगा, बस मुझे यही च जोचकर, बहुत खुश है ना तु, गवाह है और तुम इसको मारने के लिए इस मंदिर में घुम रहे हो, हिरा को मैंने मारा है, ये बात आपको किसने बताई? बोलवे, अब ही जो इसने मुझे बताया, कल वही बार कोट में भी जाकर बोलेगा, हाँ हिरा को मारते समय तुने मुझे देखा, अच्छा, अगर मैंने तुझे मार दिया, तो कौन गवाई देगा, तुमने कभी सोचा है इस बारे में, तो तुमने देखा नहीं देखा, सेर मंदिर में आये हो, पूजा पाड़ करो, प्रसाद लो, भजन किर्दन करो, पबलिक को क्यो परेशन करे हो, लाइफ में कुछ काम देंदा है या नी चलो अब लो इसे, ज़रूरत है तुम्हे मुझे कुछ दिन के लिए जेल में डाल दीजे सर, तभी मैं बच पाऊंगा सर चलो हट रहे अरे इतनी राज को तू नाच हुँ नगी है मैं हर सेटनी नाइट को डिसको टकच जाती हूँ आज है साटडे इसलिए डिस्को डिस्को की बच्ची अब एक जापड मारूंगी ना इस आश्रा में आनाव बनकर आई हो आराम से रहो नहीं तो देवा से कह दूँगी क्या देवा से बोल दोगी कौन है देवा देवा हमारा साब है तो मैं भी आपकी साहब हूँ क्योंकि आप सब लोग उसके लिए माबाप के बराबर है जब तक आप लोग मुझे नहीं करेगे तब तक वो भी मुझे हा नहीं करेगा उसके ही कहने पर मैं अंदर आई हूँ अगर हम ओके ना करे दो आप सब को बाहर बगा दूगी अगर आप सब लोगोंने मेरा साथ नहीं दिया तो भी मैं जीतूँगी और जीतने के बार जिस जिस ने मेरा साथ नहीं दिया उसे छोड़ूँगी नहीं कमान गर्स ओके हम सब तुम्हारा साथ नहीं है यह की बार कड़िये मैं आहें से तुम्हारा साथ डूँगी आप लोग सब लोग क्या करें रात के बारा बच चुके है चलो जाकर सूजा तुम्हारा नाम अंजली है न यहां बर रात में चल्दी सोजाने का गुड़नाइट गुड़नाइट सोजाओ गुड़िया मेरा काम्याबत होगा ना ताकि आप उसे बताए और वो उसे शादी कर ले हां तुमने कहा था लेकिन अभी हमें क्या करना होगा मुझे बहुत जल्दी में से देवा बनना है इसलिए आप लोग अपनी तरफ से प्यार से समझा देना ओके जय बजरंग बली बेता बेता क्या हुआ मा रोज दिया जला के तुम पूजा करते हो अगर एक लड़की दिया जला के पूजा करे तो अच्छा लगता है हम सबकी यही इच्छा है हाँ बेटा को चल gonna महुए मैं पीऐ इथे सोच रहा है हम के इतने दिनों से मैं सवार्कृ हो गया था वच कुछे आपित लिए जला लिना फिर पर्स। आप जला लिना उसके बाद हूप उसके बाद आप उसकी बाद आप जला लिना प्रिवाब गोल मिस्स हो गया दिमाग नहीं आपको अरे कौन है वोल के से बोलोगा ये क्या है दिया जलाओ पूजा पाट करो ये करो वो करो अरे साथ से यही सुनती आ रही है तो बदलो भी कि रही है या रहा है आ कारे क्या है आ रहे आ रहे चाहँ कर चाहिए जाल जबागी उताद इसे रावाण को अ क्यों अ क्यों अ कर दाख जो अख के दो क्यों आख बागे क्या लक्षिमी आ कर दो कर दो मेडम, मेरे महने की तंख्वा 2,700 रुपए है, लेकिन इसमे 5,000 रुपए है, गल्सी से आपने दे दी है क्या, एक्सी बात नहीं है, मैंने चांद बिश्क दे रही है, मुझे आप क्यो ज़्यादा दे रही हो, ज़्यादा सवाल मत करो, मेरे इच्छा थी, इसके मैंने दे द मेरे महनत का पैसा मेरे लिए काफी है, नहीं नहीं, आप पैसा रखिए, आप मुझसे जबर्दस्ती करेंगी तो मैं कल से काम पर नहीं आऊंगी, मैं चलती हूँ खुदारी की इस दुनिया में जिने वाली आपकी मा, आज उसे खुदारी खतिर उन्होंने आपके पैसे रहने से इंकर कर दिया, मुझे माफ कर दीजिए, यह लिजिए अंजली और मैं एक दूसरे से प्याह करतें यह बात में भाई को बोलूँगा, तो जलन के मारे मर जाएगा, भाई, उत्तर और दक्षिन को कभी एक साथ मिलते वे देखा है क्या, नहीं, पर यहाँ पर मिल गये, भाई तुमने कभी हवा के जोगों को तुफान से लड़ते हुए तो देखा होगा, लेकिन कभी गले मिलते देखा है क्या, चांदी और पीतल को मिलते हुए देखा है क्या, यहाँ यह एक साथ होकर, एक साथ मिलकर, निपट कर, चिपट कर, सिमट कर, साथ साथ भूम रही, कड़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ यह तो गलत है ना तो क्यों देवा से मिलेगा मैं तो अपने प्यार के बारे में बताऊगा मैं भी लब मैंचर के बारे में बताने आई आरे जब वो मेरी बार निक मार रहा है तो तेरी बार कैसे मानेगा मैं बूलूंगी तो सुनेगा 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 तुझ जैसे पागल से बात करना तो पागल हो गया हूं क्या पॉल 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 तूट गया है आप देवा के मैटर में मेरा वाला स्टाइल की इस्तिमाल नहीं करते हो मैं समझा नहीं आप उसके खिलाफ गवा ढूंड रहे हो इसकी क्या तरूरत है सर उसको पकड़ कर उसको जेल में डाल दीजिए और मेरा स्टाइल कीजिए सर उसको उल्टा लस्का दीजिए ये टूटा हुआ जब पड़ेगा ना सब कबूल कर लेगा बोला शूपर बोला श सिफाद ये दूसर समझ गया ना अपना मुँ बन रखें उसको कहा वारेंगे और किधर मारेंगे उसका स्केच मैंने बना लिया है इस बार वोबस नहीं का तंदिय से अपना हाथ हटाओ ये पबलिक पार्क है आप किससे कैडर ना है तुम्हारी मां को अपना लब मैटर ब दो जूशा भाट आप जली पुरीचा अगे बाट तुम्हें अधि लगा ना ये चल गरी में जल बैब भाट पहले दिन तो सोचा था कि प्यार की किष्टी जल्दी से पार हो जाएगी लेकिन इन किष्टी तो अभी तो यहीं खडिया है यह क्या मेरा दिन नदी के पानी की तरह शान था तुमने आकर उसे छिंजोड कर रख गिया तुमने ऐसा क्यों किया जो तुमने जखम दिया था वो नाशूर बनता जा रहा है उसकी जल्दी से दवाई दे दो दवाई हां हम दोनों अपने दिल की बात एक दूसर से नहीं करे अगर ऐसे पूरे महीने लेटर पढ़ेंगे तो दूसरा काम कब करेंगे जाओ भी जाओ भी जिस तरह पती से प्यार से बात कर से उसी तरह बात कर रही है देवा कहा है देवा ओफिस में है त्थी लड़की कौन है यहां तो आई है अंजली मुझ पर शक मत्या करो मेरे दिल म है तुम्हारे सुगा और किसी के लिए जगा नहीं है वो तो देवा का मैटर है देवा के बारे में मैटर है हाँ ना यह इदर उदर देखकर भाग क्यों गई ओहो शायद शर्मा कर चली गई है और लड़कों की तरह इसके अंदर भी तो शर्माया होगी ना आखिर लड़क क्या वो यह लोग है यह लोग यहां पर कैसे यह सब लोग मेरे आदमी है तुम लोग जा ठीक है तो बताओ तुम बच कैसे गई उसका ना प्रकाश है ना मैं उससे जानता हूँ पहली बार मैं उससे बेलापूर बस्टेंट पर मिला था अच्छा लड़का ँच्छा अच्छा परिवार से आता है तुम्हें जान से जाधा प्यार करता यह लेकिन अपनी जान पर खेल कर तुम हरी जान बचा सकता है यह मुझे आपका सब्सक्राइब मा को पता है क्या माने उसके मम्मी डाड़े से भी इत बात कर लिये वो यहां तक पहुच किया थैंक घॉड ये तो बहने में तो डर गई थी हुआ है तेरी इतनी बूरिश शकल को बार बार नमस्ते करता रहूं क्या इस तो अकल ठीकाने आजाएगी समझे क्या तुझे नमस्ते कहने करें लिए तुम क्या बहुत बड़े गवर्नर हो वटाने खा रहा हूं बेवकुफ करेंगे वटाना वटाना के इस तरह से खाते हैं वटाना इसे खारा जैसे लोगों को नमस्ते कर रहा है क्या रहा है क्या बात है साथ जी अपने अब पत लिए और तुमें से अमार आप आए आ आप आसे आपर रहा है लूले के साथ लंगड़ा भी है, मुबद कर, वो मदद मांगने आया है, तू उसे ही मार रहा है, बेवकुप कहीं क्या, वही बाद वो बोल कर गया, तू वापस क्यों बड़ा, तू इको है क्या, जाना अपना काम करना साले सूपर, पूरा नाम बोला कर, सूपर सूपर बोल अच्छ है, शिरुआत तो बहुत अच्छी होती है, लेकिन अंत में बेजज़दी हो जाती है, अनात का बटाना अच्छा तो लगेगा ही, नमस्कर भाई, यहां पर सब लोग मेरी बेज़दी कर रहे हैं, और यह मुझे नमस्ते कर रहा है, अबे, मैं नमस्ते मस्ते नहीं बटाना खा रहा हूँ, अबे, मैं इतना नीचे करके दिखा रहा हूँ, तु फिर भी उचल रहा है, लेखा, मानी भाई, भाई, इनका नाम रजिस्टर करके इने का अच्छा सारूम दिखा दो, ठीक है, अब अब अन जाने में तुमने गल्ती से इने पापा कहे दिया है, तो जब तक यह आँ रहेंगे, तो इनका ख्याल रखना, ठीक है न, यह क्या है, पेंट है, तम्हाल के रहना, वरना सारे पाट बेंट कर दूगा, पापा, यहां क्यों आए हूँ, तुम्हारी बहुत याद है, बेटिक कैसे रहूंगा तुम्हारे बेन में, अपनी पैचा वो यहां किसलिए आया, पूछ उसके, मा, हम दोनों की बीच की बात, हम लोग बाद में निक्टा लेंगे, मैंने सुना है कि सुशिला की शादी होने वाली है, मा, उसका सगा भाई होने के ना दे ये बात, मुझे पताने चाहिए लेकिन कोई बात नी मा, बहुत तिनों बा पैसे है, जो मैंने उसकी शादी के लिए जमा किये थे, इसे ना मत कहना मा, ये लीजी, उसे पाल पोस के मैंने बढ़ा किया है, उसकी शादी कैसे करनी मैं अच्छी तरह जानती हूँ, एक गुंडे के भरत से मैं उसकी शादी नहीं करना चाहती, तेरे ये हुए पैसे से इसकी शादी करने से अच्छा है, वो शादी के बिना फुआरी ही बैठी रहे, वो आपकी बेटी है ये बात में समझता हूँ, लेकिन वो मेरी बहन ने ये बात आप क्यो नहीं समझते है, एक मां आपकर अपने बेटी से बात करती हो, अपनी बेहन के लिए मेरा कोई परश रुको लड़के के घरवालों को मैंने बताया है कि मेरी एक ही लड़की है मैं भी यही अकीन करती हूं तू भी इस बात का ख्याल रख़े करना है कि सबस्क्राइब करत्यों तो था कि मैं हुआ है सब्सक्राइब करते हैं तुमने जो कहा वो बिल्कुल गलत है को ये कंपनी है उसका मालेक तुमसे मिलने के लिए कब से इनतजार कर रहा है इज बीज़ और उसको अपने पास पास बुलवा लेना चाहिए था ना भाई ये मेरा खुद का काम है मुझे खुद ही करना पड़ेगा कितने भी पैसे लगे कितना भी वक्त लगे ये काम खत्म करके यह आऊँगा कि यह किसे हैं मिच्चर देवा इस्क्यूज में सर्फ यह अरे आप यहां कैसे हैं सर आप यहां कैसे हैं यह भी मेरी कंपनी है अन्यय आश्रम देवा मैंने तो कुछ और ही समझा था मगर यहां तो कोई गलत काम हो नहीं रहा है कैसे चल रहा है अपने फाइदे के लिए मैंने पाप किया था आपने मुझे इंसान बना दिया मेरी पैक्टरी की मज़़ूर बहुत खुशी से काम कर रही है इसका कारण है आओ दरसल मुझे आपकी मताच चाहिए बुलिए सर मुझे क्या कर रहा है कर दो कि अपने अचानक मुझे मैंनेजर की पोस्ट दे दी नहीं तुम इतना एकसाइट क्यों हो रहे हो तुमारे अंदर इतनी कभलियद है कि एक साल बाद में तुम्हें ये पोस्ट देने वाला था वो आज ही दे दी नहीं सर अचानक क्या कारण है ये मत पूछो तुम अगर शुक्रिया आदा करना चाहते हो तो मुझे मत करो तेवा नाम का एक आदमी है उसे शुक्रिया बोलो सर आज का दिन मेरे लिए सबसे बड़ा खुशी का दिन है सर एक बात और है आने वाले 20 तारी को मेरे शादी है आप शादी में जरूर आईए और हमें आशिरवाद दीजिए शूर में बहाए बेटा मोरत का समय निकला जा रहा है एक मुझे तो किये मुझे किजी कंदर जार नहीं क्या हुआ क्या बात है बेटा याइपी महमां कंदजार कर रहा हूं उन्हें आने दीजिए वो कब आएंगे पता नहीं मौरत का समय बीता जा रहा है नहीं मा वो जब भी आएंगे वही हमारे लिए अच्छा समय होगा वो आग है एक मिनट नमस्ते नमस्ते अईए कैसे हो दोस्त क्यों दूले राजा भाई नहीं आएगा ऐसा सोच रहे थे ना कोई कुछ भी बोले भाई जरूर आता है बोले वाले बोलते ही रह जाएंगे पंडी जी भाई अपने हाथों से मंगल सुत्र देदो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी मेरी तरफ से एक छोटा सा तोफ़ा विश यह हैपी मैरे त्राइब एप अगली तु खुश तो है ना इन से मिली यह मेरे मंबी डैडी नमस्ते और यह मेरी सासु माँ नमस्ते इनका नाम देवा है यह सबकी मदद करते हैं धिल के बहुत बड़े आदमी हैं नहीं नहीं है ऐसा कुछ नहीं मैं इक आमाथी हैं यह आपका बड़कपन है सर्थ वैसे पूरे शहर में आपका ही नाम है सर आप मेरी मा की तरह हो अपना बेटा समझ कर मुझे रशीलवात देना कि अब बहुत बहुत चुपिया तर आप मेरे कहने पर बिल्कुल समय निकाल कर जाथ से मेरे शादी में आए इसके लिए बहुत बहुत थैंस की कोई बात निए शुक्रिया तो मुझे आपका अदा करना चाहिए जो आपने मुझे अपनी शादी में बुला है कि नमस्ते अच्छा सब्सक्राइब कर रहे हैं तुम भी मेरे साथ मार्केट आ रहे हो यह बहुत का मुझे भरुसा नहीं था अच्छा इतना फ्रेंक बात कर रहे हो धन्यवाद अतुनों तुम अपनी बेहन के शादी में मुझे क्यों नहीं बुलाया था फिर तुम क्यों ग इसलिए उल्टा पुल्टा बोलकर मुझे कंफ्यूज कर रहे हैं अभी तुमने तुमने बात की उसके लिए धन्यवाद अब मैं अब इसीधी बात कर रहा हूं आज के बाद मैं कहीं भी बिलाओं तुम मत आना इसलिए हम दोनों अलग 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 दिशा में जाएंगे त अब इसलिए अपने पैसे से करी लेना है अब अद्मी कर भूसा नि रखता और चिल लाता है यह क्या खराब अंड है ती कि अच्छाब तुमाटर देखते हैं यह क्या सड़े सड़े तमाटर रखे हुए हो यह पत्ता दो भी है यह खाने की चीज़ लग नहीं है यह पत्त है इसका क्या है क्या खरीदू समझ में नहीं आ रहा है यह जड़ा पीछे मुण कर देख सब्जी खरीद ने आया है ना तो सिर्फ सब्जी खरीद सब्जी उठा कर पीछे मत फैक अभी जो सब्जी फैकि वह आपके चेहरे पर लगी उसी से चोट लगी है क्या है अब हेलो यहां पर बहुत दिस्टर्बंस है मैं तुम्हें पहुन करता हूँ हाँ भाई वो तो गया आप शूरू करो आप अब क्या आप कुछे बताता हूँ किसका एरिया है यह मेरा एरिया है अरे नर्ब के अंदर क्यों खोड़ा कर देख ज्यादा बोल मत अरे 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 अर आयज को हको रहा है अरु छैका अर्यवा यह का आपिलोग पहले मार के छोड़ देते थे लेकिन आज खल गपने वाली खलिभी लगाया कर जाते हो क्या अब जूकने के बाद आरे जिकनि होगे क्या जिन्दावाद जिन्दावाद सर इसके आगे अब क्या कमजाते हैं अभी तो बखत बताएगा सब को धन्यवाद आई आये भाई आये भाई नमस्ते का बात शुरेश्टवाद निस्नल पार्टी के तुम जनरल सेक्रेटरी बन गया हो मैं इते कैसे बन सकताथ बहाई आपने गैल में बैठे बैठेας आक यह आध О हमारे उने भाले हमने तम आफ से 5 अह थैओरन तम आप आ हमारे होने वारे गुक्षमिंट्री न थिन्सरी न आथ सा दे आप लुप city मिंने की लिए जेल में आगेह सी निसे एक दिन मंहीना जेल थे mais एक दिन थी पर स्यमसे मिलने नहीं के 강ई याया पार्टी का मझाइड़ा था इससी निस मगहलं घानाव लुक सुवे जेल का खाकर जीब का स्वाग बदल गया है नहीं भाई सामर भी बहुत करम है आप खाओ सुरेश भाई तुमने सब को बोल दिया कि तुम्हारे साथ हमारा अच्छा संबन में है तुम्हारे हरामी कुछ को का लगा यह हम जेल में है तो हमको कुछ पता नहीं चलेगा कि आप हमारे पाटी के पांच जाब लोगों को लेकर रूलिंग पाटी में रादी लोने की पर चाहिए तुमको मंदिल के बाहर बैटकर टोकन देता था घूता चुपलका और आज इस चोहर में 200 एक जमी का मालिक है शॉपिंग कॉंप्लेक्स है जाइदा दे कई को गाड़ी है इसको किसकी वज़े से इस नारायम दोट की वज़े से और तेरी की हुमत कि तो हमारे ही आपनी को हमसे अलग कर रहे हैं एरे पुंदे अरे ओ कमिशनर हमारे पार्टी के एमेले तुरे शोहान का इंकाउंटर कर दो और उसके पुराने केस को फिर से खोल दो अरे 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 बापने बाद भाई भाई ऐसा मत करो नहीं मैं आपके साथ कभी भी कर देगा ना कि तुनों कमिश में है जो कहां उसे भूल जाओ जब तक लार मूं में है उसकी कीमत है थुक दिया तो पेकार अब जाओ साहब जी मैं आपके दो आदमी अटेंब्टो मर्डर केस में अरेस्ट हो गए है तो हमारे आपनी है जानता है ना जानता हूं साब इनसे दसकत लेकर अभी छोड़ देता हूं इंफॉर्मेशन देने के लिए मैंने फोन किया अच्छा ठेक है आप जल्दे उनको छोड़ द स्पेक्टर चौदा समीश स्पेक्टर और पतिस क्रोश्टेबल पंद्रे एरिया और एक सो पत्चास के इस दिवाग में चल रहा है सम्झे बैठो अरे भाई तुम्हारी समस्या क्या है अगर मेरी लड़की जिंदा रहती तो आज अठारा साल की होती तेन साल पहले एक अमिर जादे ने मेरी बेटी की इज़त लूटकर मेरे आखों के सामने उसे बड़ी बेरहभी से मार दिया अरे फ्लेश बैक में मत जाओ सीधा मुद्दे पर आओ आपने उसको एरेस्ट किया था मुझे न्याय देने का वादा भी किया था लेकिन वो तीन दिन के अंदर छूट किया मेरी बेटी के केस में उसका इसका कोई संबंध नहीं है यह बता कर आपने छोड़ दिया उसे मैं आप से अपनी बेटी वापस नहीं माग रहा हूं उसकी जान के बदले न्याय चाहिए वह पैसे वाले का बेटा है पैसा देकर बाहर आ गया तुने अपने आपको बड़ा समझतर केस किया था अगर तुमेरी बात माल लेता तो कपरमाइस करवाकर तुझे कुछ पैसे दिर्वा देता अभी मैं तुम्हारे ल आगा ये बताने के लिए दुझे बुलाया है और कुछ बना है रोग दो सबको रोग दो गवार नहीं है ये मत सोचना पैदा करवाओं दस पागलों को आश्रम मेरक्तर आश्रम चलाने से कोई अच्छा आत्मी नहीं नहीं बन जाता वहां भी तब कोई पागल नहीं है ले किसको आपको एए जब तक तरे हत्यारे को सजा नहीं मिल जाती तब तक मैं चैन से नहीं बैठूँगा अच्छूँदाँदाँग नहीं पादी ए किसके जात्त तरती नहीं पिक्सा आप्दक लिए करूँदाचादब पुरूँदाँदाँद आयााफ जात्त पुरूँदाचाददादटर एप पुरूँददाद वहा ए dato ऊपको पोदे बिर से लिरूख हए. प्रूमों पिस्मिती लफ्वत पत्रसाद यिम्मया शुरसी दोस्ती खदसन्दी है विश्य बसन अंदवत यही है ना तीन साल से आपको न्याय नहीं मिलाना अभी आपको न्याय मांगने की जरूरती नहीं न्याय आपके हाथ में अब बस पैसा सुनाओ पैसा साल कियक है नहीं में ब지क हाथ रहाथ नहीं chemo l रहा रहां नहीं है कि अब डिटी की आत्मा खुशांती मिल गई कानून हार सकता है हम नहीं हारेंगे जब कभी सरुरत पढ़े आकर मिला मेरा नाम देवा है हम तो मिलाप्त पत्रसाद इम्मया शुरसी दोस्वीकाद संधी है विष्य पाराइपनेति है सर तो Mr. ईश्वर पांधया रटू पूली स्टेशन है अपन करो कि ओंधया ऐ सकती है मैं बहुत असीतर से जानता हूं हिए ए बीवह दॉण है ने मुझे वापस बीवकूब बना दिया सर अर्ष घ्करण है कि कि देवा वसकूल ξाण दिखा दी कि हमारा डिपार्टमेंट उसका कुछ भी बिगार नहीं सकता है अगा आगा फोन आगे फोन आगे फोन आगे हाई मैं देवा बोज़ा हूं कुछ बात करने की आपसे देख लूगा तुझे देख लूगा आपके राज्चे में अगर कुछ भी होता है तो आपको लगता है उसका जिम्मेदार मैं हो अभी अभी आपके पुली स्टेशन में एक डिल्ट बोड़ी आकर पड़ी होगी अभी इस बीना खेट करना यह सब तुभारा काम है मैं जड़ के अंदर खुश कर जड़काद्वा तुभ तुभ यह केलो किकेलो यह जिदू अब बिना सोचे सम्झे से कहलने की कोशिश कर रहे हो अब पगार ले रहो तो थोड़ा सा दिमाज इसमाल करना अच्छा होगा एन्यूव यहां क्या लिखा है मुढ़ने के पहले मैंने सिगनल दे दिया अब तो कंपम हो गया तुमने मुझे मारते समय लगा तार लगाता चुआ ना तुम मुझे चूना चाहती हो लेकिन मुझे पसंद नहीं है यह भगवान इस शहर में सब से मार खाने से तो अच्छा है एक लड़की से मार खाया अभी तो सब अच्छा था अब क्या हुआ अंजली और देवा का है लव मैटर मुझे लगता है सब जूट है मैं भी यही कहना चाहती थी आप सही कह रहे हो इसमें सक्के क्या वात है हम देवा से पूछ लेंगे वारे वा जिनके खुद के जिंदगी का पहिया हिल गया है वो बुढ़ी औरते मिलकर मेरी बेटी की जि क्यार है यह नहीं यह जानने के लिए आप सब का दिल विचलित हो रहा है आप चिंता मत करो मैं इस मैंटर को ओपन कर रहा हूं हां यह देखो तोड़ा जूम करो क्या जूम कर रहा है मैं भी विजूल कम्यूनिकेशन पड़ चुकी हूं यह ओरीजिनल नहीं है इसमें खु यह दिपावली अंदूम दाम से मनाएंगे हां अधर दखिये हूं हुआ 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 है इस तो नहीं है तरहा है उसकी जाने का सब्सक्राइब दो जाने के बार तो एक काम करना नोई श्टॉक का बोर्ड लगा देना हुआ हुआ है फ्लाश्ट में चला गया अगर वह देंदें चला गया हाँ हाँ देंदेंद्या आप जिकी खत्म हो गया भाई सचमुच में गासेवर्ड खत्म हो गया सिर्फ तुम लोग दिपावली मनाओगे बाके सब क्या भीक मांगेए सबको जीने का हक है तुम जैसे लोगों की वज़े से सरकार बतनाम है अगर आएंदर इसी कर दिए तो एक बात या दख्यां तुकान यही रहेगी लेकिन तुम नहीं रहोगे आगे से इसी गलती नहीं ह होगी भाई पर तुम अगर अधिन देना है तो मत दो नहीं तो इस लड्डू को लेकर पीछे से जाओ यह क्या मूंके साम्दिल आते और फिर पीछे ले जाते ले पागल मेरी चाल ही ऐसी है ओ ओ ओ ओ चाल ही ऐसी है मैं तो भूल गया था अच्छा एक बात सुनो मेरी ना तुम एक चोटी सी मदद करें यहां ना अंजली नाम की खूबसूरत लड़की घूम रही है उसको क्या तुम मुझे से मिलने की बात कर रहे हो तुम से मिलने की बात कर रहे हो अब तेरी बेटी को मंग लिए ऐसा क्यों कूद रहे है सुनना तू मुझे उस से मिलवाएगा तो मैं तुझे तेरी उम्र के और से बिलवा दूँगा यहां दो अब पागल हो गया क्या दाइबाया हाथ से मुझे मुझे तो कहता है इस हाथ में लगवा मारा हुआ है लेकिन मुझे मारते वक्त इसके बॉड़के सारे पाट्स ठीक हो जाते हैं भाई इस साड़ी को अलग से रखते हैं क्यों बेटी नाइर में खड़ी होकर साड़ी लेने की बज़ें यहां क्यों खड़ी हो मुझे जो मिलने वाला है जो देने वाला है वो खुद ही आकर मुझे दे देगा अच्छा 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 क्यों दे रिए अच्छा वे इस अफ्रामा ए, इस तरा क्यों कर दो है? अरे क्या कर दो हुआ बची? सब घतम हो गया हम सब ने उसको भरोजा किया तो फिकिन इसे हम सब को भरोजा आप रहेगो आप सब लोग उसे सर पढ़ लेकर नाच रहे हैं मैं उस देवा की बात करी आँ अच्छी बात है तुम बहुत पढ़ी लिखी हो तुमें ज्यादा दिमाग है इसलिए बगेर सोचे समझे कुछ भी बोल दिया अभी तुम उसे गुंडा कह रहे थी ना लेकिन जिस गुंडे को उसने शूट किया उसका नाम था हीरा उसकी वाइप है वो उस हीरा की गलती की वज़्जा से उस और तुम उसे गलत कह रही हो तुम्हारी नजर में देवा एक गुंडा या मावाली होगा लेकिन वो एक टीचर है कि दुनिया गोल है माता पिता सभी गुरु पूतना प्रकूती पर भरोसा रखो सपाही संपत्ती है जो चीज नहीं मिले उसे भूल जाओ बोलो जो चीज नहीं मिले उसे भूल जाओ मुझे तो नाखुन पर लगा है ऐसे में तूने भी महंदी लगा लिया है वो देख तेरा भाई खाना बना रहा है क्या हो गया अगर मैं खाना बना रहो तो कोई बड़ी रिस्ट थोड़ी ले रहा हूं लगे रें दोसी महंदी शंक आग में जले तो उसकी सफेदी नहीं छुटती तूशन खत्म हो चुकिया घर जा सकते हो तूशन खत्म हो गई अभी घर जाओ हम जा रहे सर बाई बाई यह लो मा खाओ आप आप इसको क्या हो गया अशनक से आपको तिखा लगा क्या मैं खाता देख़ा हूं अधर इतना तीखा होने के बाउचुद आपने कैसे खाया मेरे बेटी का हाथ का निवाला है वो कैसा भी हो मेरे लिए अम्रिज है मा पता है तुम्हारा बेटा तुम्हारा लाड़ना है इसलिए उस सीखे खाने को भी अच्छी थरक खा रही थी मा अब ही आ रही हूं दे बखले मैं चलता हूं बैया आते समय मेरे लिए मोटियों की माला लाना मत भूल नहां ए वो त्रिची में पेपर करेक्शन के लिए जा रहा है तुरी मोटिय की माला लाने के लिए नहीं चलता हूं मा जीत दे रहो रुको ठीक है मा चल रहे तो कि बाब या आये सर एक्जाम पेपर के करेक्शन पर ही आपके दर्शन होते हैं है आप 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 कि अरह झाल तो झाल जल्दी जाएंगे तो हम बस पकड़ सकते हैं सर हां क्या हुआ मेरे काम का क्या हुआ मैंने कर दिया है अच्छा तो नंबर लेने के बाद भी प्रेल कर दिया मेरे प्रेल मैं तो तुमसे नंबर लेकर ही गाया था ना पेपर करेक्शन करते समय कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए इसलिए वो अगर एक दो पैराग्राफ भी लिखता तो मैं एक दो नंबर देकर उसे पास कर देता लेकिन मैं क्या कर सकता हूं मैंने उसे अंड़ा दे दिया है उसे धंदा करने के लिए कहो है टीचर कर दीना गलती मेरे अंदर एक गंदी आदक है जो मेरी बात नहीं मनता उसे मैं जिन्दा नहीं चोड़ता समझे पर वाले को अगर बनाने आता है तो पिकाट में लिए आता है स्तविकर्गे कम का पस्तेंस क्या होत है कुएं तूम बता हुआ। इसका आसस्तिनस क्या है वाचुई। औहो देवा सर बोलिये सर ये अंगनवारी में आया का काम कर रही है चांद रहा हूं ये आपको कोछ बताने के लिए यहां आई है बोलिये बहन जी गबराने की कोई ज़वदी करेंक रहा हूं सर सकर्डेब। हुआ है कर तो झाल है नहीया कर दो झाल हमन्हीं ईसकतो रिर्बार्बद पोसी है... जिर ना हुम mojeग आहिम करें हुद पहुदँ तरह अच्छार आपर पीसर को पागल की तरह मार रहे हो क्या सर आप इसे पागल कह रहे हैं आपको पता उसमें क्या किया मेरी लग्यकी की इद्द से खेल रहा था इसे पुलिस के हवाले करेंगे तो इसकूल की रेपुटेशन खराब हो जाएगी आप इस जोटी सी बात को बला मत करेंगे प्लीस उसे माफ कर दीजिए जाने दो मा ये स्कूल नहीं तो मेरे हजारो स्कूल है अच्छा हजारो स्कूल है बहुत अच्छी बात है वहां भी कोई गलती करेगा तुम उसे भी मारोगे कैसी बाती कर रहे हूं मा तुम्हें पता है न उस बच्ची के साथ क्या हुआ था देखो मा ये सब देखकर मैं चुप नहीं रह सकता तुम्हें तो शुक्र मनने चाहिए मैं उसका खून नहीं किया क्यों वह भी करके जेल जाना चाहिए था ना क्या मा आप भी आपको गर्व होना चाहिए कि आप देवा की मा हैं आप उस पर नाराज हो रही है देखिए मैं एक मामुली सी मा हो मेरा लड़का एक अच्छा टीचर बने मेरे लिए यही अच्छा है मैं इस तरह का नहीं कार्पिट बन कर दे और अगर मार धाड़ी करनी है तो हमें छोड़ना होगा इधर देखो मा हमारे घर में भी लड़की है अगर इसके साथ ऐसा हो जाए तो आप कौन यहां देवा कौन है भाई है लेकिन आप मेरा नाम मदन मुहन है जैमाता बाल मंदी में मैं टीचर हूँ मुझे आप से कुछ जरूरी बात करनी है बोलिए सर मैं जिस स्कूल में पढ़ा रहा हूँ वहां पांस ओठारा बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं कक्षा एक मैं चाहता हूँ कि आप इस पर तुनत एक्षन लें ठीक है तो पिटिशन दे दे दो यह लीजिए सर तेरिया ना अब जाओ ठीक है सर बागल कही का मुझे चिखाने आता है क्या करना है मुझे पता है सर मैं अपनी फाइल हूँ गया है सर आप ही ना देख रहे हो इससे पहले जो भी पिटिशन दिया है उसको मैं ऐसे भाड़ा है और आगे जो भी दोगे उसको भी मैं ऐसी भाड़ूगा हमजा तुम्हें चो कर रहा है कर दो तूं सर वो सिर्फ पैसा देखता है बच्चों क सुरक्षा नहीं है यह सारी शिकायत में किस्से करो यह मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था सर आपने अपने स्कूल में बहुत अच्छा काम किया जब मैंने यह सुना सर आप इसकूल में पढ़ाने वाले एक टीचर ही नहीं है बलके गल्सी करने वालों को आप सजावी दिलाते हैं सर अगर आप हमारा साथ दे तो सदकारी को हम सजा भी दिला सकते हैं मुझे आपसे पूरी हमदर्दी है लेकिन मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता मैं एक मामुली टीचर हूँ यह मेरा काम नहीं है इसलिए मेरी बींती है आप कही और चाहिए आप हमारा साथ में को सजा देने वाला कोई आदमी है बड़े भर उसे के साथ आया था कोई बात नहीं से मैं चलता हुआ आज की ताजा खबर जैमता बाल मंदी स्कूल में आग लगने की वज़े से 28 बच्चे जलकर मर गए हैं और 200 बच्चे घायल हैं उन बच्चों को मलबे से निकालने के लिए फार बिगेट को बुलाया गया है लेकिन बच्चों की पहचान होना बहुत ही मुश्किल हो गया है उनके माता पिता अपने अपने बच्चों की दहा देख रहे हैं लेकिन फिर भी वो उन्हें पहचान नहीं पा रहे हैं उनके मावाब एजुकेशन डिपार्टमेंट को दोशी ठेटा रहे हैं लेकिन ये आग लगने की वज़व अब तक समझ में नहीं आई है। हमारी समवादाता और हमारे कैमरामन बहाँ पर मौजूद हैं और बहाँ की स्थिती आग को बता रहे हैं। सर अब आप तो खुश है ना। अब 40 बच्चे जल गए, 200 बच्चे घाय लें जो बहुत देला रहे हैं। अगर आपने ध्यान दिया होता है तो आज वे बच्चे जल के रांग नहीं हुए होते हैं। इसकी बातों में क्या गलती है। उन बच्चों के मरने का कारण से नहीं है। तुम भी हो। क्या है अन्याय होता है वहां न्याय करने की ताकत उपरवाला सबको नहीं देता हिए। तुम पने पुंत को ली इतिक हों भी ते तक भास है अइक ह्युकम इंद्ला धतिकरानाम लेंसरे खता है। SANDERAL इक जो होती। शिह करके चाफ। मैं खुद गटना स्थब्बे गया हूँ, वो देखकर मुझे बहुत दुख हुआ, इंक्वाइरी के बाद ही पता चलेगा कि कारण क्या था, जो भी इस गटना के लिए जिम्मेदार है, किसकी गल्टी है मैं बताता हूँ, क्या करनेगा तू? आप लोग रेकॉर्ड कर रहे हो न, कुछ भी छोड़ना नहीं, मैंने इस अभीकारे को क्यों मारा है पता है, 48 बच्चों के मौत का कारण यही रियत है, एस दिरू में बैठकर रिश्वत लेकर चंद पेपर पर तुमने साइन कर दिया और उसी वज़े से 48 बच्चों की मौत हो गई, बता मुझे, उनने लोगों से रिश्वत लेकर रेकर निशन और पे साइन कियाता है न, बता मुझे, बता, वहाँ पर जाके बोल, जा, मैंने रिश्वत लेकर उस खूल का रेकर निशन लेटर मैं नहीं दिया था, सुना आपने, और ये सर्फ इस अधिकारी की गलती नहीं है, इसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट से इसके जैसे कई और अधिकारी शामिल है, और आज आपको पता चलेगा और कितने अधिकारी है, चलो डबे, जहां से सुनिए, हमारी सरकार ने ये नियम बनाया है कि हर एक स्कूल की एक एक बिल्डिंग होनी चाहिए, और उस बिल्डिंग में होना चाहिए, आर सी सी रूफ, स्कूल में कम से कम दो गेट होने चाहिए, बिल्डिंग सही है या नहीं है देखने के लिए ओफिसर आना चाहिए, वो ओफिसर इस बिल्डिंग का उपर से नीचे तक इंस्पेक्शन करेगा, कलेक्शर एक इंजिनि अब नमर दो जमा करने की पूरी जिम्हदारी तुम्हारी होती लेकिन इसमें रिश्वत लिए तो तुम्हारा शिक शार शुद्ध में रेवेने ओफिसर ने तो उसे सजाई से तैसिलदार ने देनी चाहिए लेकिन शर्म की बात तो ये है कि इसने भी रिश्वत लेकर उन्हें लाइसंस दे दिया बदा बदा उन्हें सब्सक्राइब दो लाज रुपया रिश्वत लेकर मैंने ही सर्टिफिकट दिया था अगला आत्मी लेकिन अपने घर में बैठकर बिना स्कूर का इंस्पेक्शन किये ये लोग सर्टिफिकेट दे देते हैं क्यों बैठ देता है ना देता है ना पॉर्ट चल्ड इंको भी बता है क्यों है हमने रिश्वत भी है बस इफ नहीं अभी और भी है अपना टेप बदल दो अज़ा अज़ा अगर अगर लगे तो बुछाने के लिए उपानी के सुविदा होनी चाहिए जले हुए स्कूल में यह सब था तुने यह सब कहा देखा होगा तुने तो सिर्फ पैसा देखा होगा अभी और भी है यह सब अभी यहां पर खत्म नहीं हुआ है इन सारे अधिकारी उनको रिश्वत देने के अलावा जिस क्लास में सिर्फ 25 बच्चे होने चाहिए थे डोनेशन ले लेकर हर क्लास में 60 बच्चों को एड्मिशन दिया जाता है यह स्कूल का मैरेश्मेंट और इसमें शामिल होते हैं स्कूल के हेड मास्टर और स्कूल का टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ ऐसे रिश्वत फोड़ लोगों की जान लेकर हम स्कूल के बच्चों की जान तो वा कौन है आप बाहर के लिए चला है इस रिस्क में उन रिश्वत खोर 15 अधिकरियों का नाम है जिनके गहर जिमेदारियों ने 48 बच्चों की जान ली और आप इस जिला के कलेक्टर हो ऐसे अधिकरियों के गल्दियों को बाफ करना यह आपके सबसे बड़ी गल्दी है लोग सरकार पर फरोसा करते हैं लेकिन अगर इससे आगे अपने काने की कोशिश की तो आप कलेक्टर हो या उससे कोई उपर वाला मैं उससे नहीं चुड़ूँगा यू वेल फेस्ट कोंसेक्वेंसेस्ट अड़ो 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 मिस्टर देवा मैं तुम्हे आरेश्ट करता हूं क्या सचाई का साथ देना गला से जो आपके अच्छा आपमी से सावल कर रहे हैं अरेश्ट उसके लिए नहीं है एक डीयों का खून हुआ है उसकी वज़ेसे गिरफतार किया है एक स्कूल टीचर को डीयों के पेट में चोट लगी उसकी वज़ेसे उसकी मौत होगे वो मर गया उसकी मौत भुतना सरपर ही हो गई और इसकी हुए टीचर का नाम देवा बताया जाता है अधिश जानकारे के लिए पुलिस में उसे अपनी प अधिश ज़दा तुनाती है अधिश भाई मैं अभी भी बोल रहा हूं गल्ती करने वालों को सजा दने की ताकत सबको नहीं मिलती ताकत होने पर भी जो अन्याय से नहीं लगता तुम्हारे जीवन का यह करत है तुमने एक अच्छा काम किया है और जीन अधिकारीयों ने गलत काम किया उन्हें मानी किया का यह सारे शेहरवालों के लिए तुम अच्छे हो मां की नजर में तुम खुनी हो मैंने उन्हें बहुत समझाया लेकिन उनहीं मानी यह चोड़कर चली गई देवा के जेल से चुटने के बाद सब लोग अपनी अपनी समझाय बता रहे थे लेकिन जो सही है वो काम कर रहा था देवा अपनी मां को ढूंडने के लिए चनने ही आया था उसकी मा मिली लेकिन उसे अपना बेटा मानने से इंकार कर दिया तब उसने अनाथाश्रम शुर यह नहीं कर सकता नहीं तो सच में मेरे हाथ पर ऐसे हो जाएंगे मुझे वही डर है क्या आपने नाटे किया पहले आप लोग मुझे माफ कर दीजिए यह जो अंजली है वह अनाथ नहीं है वह बेटी है मेरी है ऐसा क्यों किया मैं तुमसे बात कर रहा हूं ऐसा क्यों किया वैसे इस लड़की की क्या गल्पी है त्यार के लिए तो जुट बोला है ना तुम्हें इससे अच्छे दूसरी लड़की नहीं मिल सकती अगर आपने अंजली आंटी को यहां से भेज दिया तो हम लोग कर से खाना नहीं खाए क्या बेटा चुप-चाप चले जा रहे हो इन सब के कहने के बावजूद आप उसे अपना निकले तयार नहीं है मुझे अंजली पसंद नहीं है ऐसा मैंने थोड़ी का अभी पहले स्वीट खालो अनिल भाई किसके लिए आज हमारी अंजली का लोग मैटर हो क्यों गया इस बात को मुझे अभी पता चला है क्या पता चला अंजली देवा से प्यार करती है आपने प्यार के लिए आपका मिस्योस कर दिया अब सौरी भाईया भाईया पापी की बेटी हो तु जो कुछ भी किया वो बहुत गलत किया चाचा भाई बाबा असरब कोगी मैंने तुम्हें हिरेट की तरह पाल के रखा और तुम्हें मुझे बक्रा बना दिया मैं बली का बक्रा बन जाओ ऐसे गल्दी आप लोग मत करना कौन है अभी टक्सुस आप चट चल रहा है अच्छे गोद में उठाओ ना गोद में उठाओ क्या बात है मेरी बच्ची माम आपको उल्नोर करें Nerani मैं ऑरेट यह क्या करें उठाओ है मेरी बीज़ना थी तीए पैसे वाफित प्सक्राइब कर मार दिया तीन साल सब्सक्राइब को लड़ रहा था लेकिन आपके बेटें ने तीन मिनट में इंसाफ दिला दिया लोग इंसाफ के लिए आपके बेटे के पास ही आते हैं हमें आप पे गर्व है माजी आपने बहुत यह अच्छी बेटे को जन्म दिया है भगवान आपका भला करें एक एक तिन का एक पत्थर इखट्टा करके अपने प्यार का घुसला बनाया था जब मैं होश में नहीं था उस समय दूसरा उस घुसले में घुसकर उसमें कब्जा कर लिया यह कहां का निया है यह अपने आपको बहुत बारी लटा मुंगेश कर और आच्छा भोशले समझती है पागल काई की हाई अनेल यह आगया जले पे नमाख चड़कने कहां जा रहे जाने की सोच रहा हूं और यह जाने नहीं दे रहा है यहां पर अकले बैठकर क्या कर तुम नहीं तो हमारी जोड़ी बनने नहीं दी लगता है तो आचकल बहुत ज़्यादा खुश है मैं इतना दुखी होके बैठाओ और इसे मैं खुश दिखाई दे रहा हूं यह तो बटा क्या प्रोब्लम तो तुम हो सुन दोस्त मैं तुम्हारा दोस हूं तो मैं कुछ भी तकलिफ हो मुझे बताओ तुम दोस हो तुम दोस हो हाथ में आया हुआ मुह तक नहीं आने दिया तुम्हें धोके पाधाओ क्या है तुम्हारे दिल के अंदर में तुम्हारे कहने पर अपने दिल की बात बता रहा हूं जबर मुझे यहहां पर क्या टाइम पास के लिए रखा गया थ्टेश्ण यहां पर अचना कैसे आना हुआ है हम तीनों को आशिरवाद दीजिए हां तीनों को मतलब इसका मतलब है आप मामा बनने वाले हैं मैं मामा बनने वाला हूं मिठाई कहा है मामा मुझे तो यकीन नहीं हो रहा है मैंने तुझे बदलने को कहा था लेकिन आज मैं ही बदल गए हूं आज मैं समझ गई हूं कि मेरा बेटा सही है मेरा बेटा एक अच्छा तीचर है तो ने कितने लोगों के दुआएं ली हैं बेटा मुझे माफ कर दे तो क्या क्या है ऐसा थोड़ी कभी होता है पहले अंजली पीछे पीछे उसका बाप फिर बेहन बेहन का पती उसके बाद मां अब क्या करूं मैं आगे इस आश्रम में रहूंगा तो मुझे बहुत तकलिप जली पड़ेगी मुझे बोरिया विस्तरवान के गाउं जाना पड़ेगा अगर उसने काम कर दिया तो कोई भी आप पर शक नहीं कर सकता नाम है देवा बात खत्म होगी ना बाकी हम सम्हाल लेंगे बोला देवा को इसमें क्यों फसाया है तुझे कुछ समझ में आया नहीं समझाया अगर देवा इस काम के लिए नहीं मानेगा तो जाहिर सी बात है वोनों खुद देवा को मार देंगे मैं देवा का केश क्लोज कर देगा और अगर मान लिया तो जो सब्बंध है उसको गवाह बनाकर देवा को फकरतर गली में घसीट घसीट कर उसको खीट कर लाकर हासी पर लटका दूँगा मैं पत्तर एक है उपर फेको के लगेगा नहीं आम गिनेगा एसी का मतलब असिस्टन्ट कमिशनर जानता हूं लेकिन एगमर्क क्रिमिनल आप है यह जान गया ए भोला एसी का मतलब आलवेज क्लेवर है ना समझ यह ना हाँ देखना इस बार मिठाए मैं खाऊंगा और तेरी तरह ना खुन मूंसे चबाएगा वो बेव को है एक किए किकी ठीकित्ट अब कर रहां हूं कि यह लो बाकी का भाई रुपिया रुपकर आं ठीकेट्ट्वन ये डेपो तक जाना पड़ेगा क्या हां का जाना किसको वोलो और कि रापकें तंसे आले मांज संधा नहीं पागल को को अपना सांग यार एक पाथले दिन जर्ब के वज़े से पैसा दे दिया नई पूछता तो ये देता भी नहीं अब आप जाओ रहा है यह क्या है लगता है तो दूसरी जगा है वह प्रिपाब मैंने पैसा मंगा तो चार्ड स्टेशन पहले ही उतार दिया अब क्या करूं इंसे पैसा लेकर दूसरी बस पकड़क अब वापस जाओंगा क्या यह लोग क्या वाइन शॉप जा रहे हैं यहां का महल तो अलगी दिख रहा है लगता है बिल्ली की फूछ छोड़कर शेर की फूछ पकड़ नहीं है अब पैसे देंगे की नहीं आप बोलो तुझे कितना पैसा देना है नहीं पैसे चल से द्हार रूपया इस से द्हार रूपया मतलब पूर दत रूपय तुमें देने है आपकते हैं हमने इसे तमदर नहीं मैं आज मांगना ज़रूरी है क्या सनो वो पैसे ज्यादा दे रहे उस पैसे से आश्रम का बहुत बला हो जाएगा बाकि सब कुछ मैं संभाल लूँगा आप टेंशन मतलो पैसे हो देवा बैड़ो भाई नौर्फ मदरास का शेथ देवा काम की बात करो चन्ने शहर में मंदिद मस्जीद चर्च हॉस्पिटल इसकूल इन सब में बाम रखना होगा यह सभी एकी समय में फटने चाहिए इस काम को तुम करोगे पैसों की चिंता मत करो जितना चाहिए मैंने तो तुम्हें मंदिर में भी रखने करका मस्जीद में भी रखने करें करेंगे अगर लगे हिंदो नहीं करोगे तो फाई करेंगा मैंने बता दिया इस देश में रहने वाला हिंदू, मुस्लिम, क्रिशिन, सब ही लोग इंगियन्स है तुम लोगों को छोड़ कर कई तालो के तलाश के बाद, CBI और क्याईली वालों ने मुंबई के दो आतंगवादियों को छेननी में रहस्त में धंग से मार गिराया इनके नाम है दिल्षाज अन्वर खान और गुल्जार अहमत सिद्धिकी यह दोनों मुंबई में हुए मों प्लास में शामिल से ऐसा पुलिस ने पूस्तार से पता किया है कि सर प्लीज आप टेंशन मत लिजी मैंने सब को सही तरह से चेट किया था लेकिन दिवा ऐसे करेगा कभी सोचा नहीं था मुंबई से आए हुए हुमारे दूलोग बारे गए सर हमें एक चांस्वर फिच्जी चुप हो जाओ अब ही हम गुवर्नर के घर के फंक्षन में हैं अहां नमस्ते नमस्ते जी यह मेरे बेटी और यह मेरा दामाद नमस्ते यह पक्त अहां अल दबैस धन्यवाद कुछ नहीं कर पारे हो ना तुम ए नारायंटतर बात ध्यान से सुन इस काम के लिए तुने चितने आद्मियों को बुलाए है ना उन सब कि मैं अपने देश के लिए पली चड़ा दूँगा तेरा भी नमबर आएका कटार में हूँ कर देशना इसे करे ना तो यह तेशलीन देशना लुक्त कहुतर है क्या है नमस्थे सब्सक्राइव मतार सब्सक्राइब मत जूब फड़ा है कि लिए बृतते अधानगे थिसे इस किने आदित नमस्ते था भाप ने सीट तो मिल गई बहु भी विंड़ानगे श्वावल ग आठो आठरा है कि ने पास आठास वार सुनुगा तो पैसा मांगेगा कि अ तुछ से किसे घस्रा मांगा तर्जा दजा मद्राइप गज्रा लुए या मद्री बेचर तो फिर मद्राइप प्रिपाप उस सरफ चला गया छोड़ोंगा नहीं पत्नियों के लिए एक पत्नी नहीं है और तू पत्नियों की बात कर रहा है अब है मेरी शादी नहीं अभी अरे बस चलने वाले जल्दी से घज्रा लेलो ना बस चलने वाली है लादे अरे लेलो चला भी फूल से फूटबॉल के जा साला भाई क्या हाथ आगे बढ़ाई है घर में जाके जिसे भावी को देकर खुशिया मनाई है ये बस क्यों बंद पड़ गई अभी तक तो अच्छ अरे बस थोड़ा सा लेट होगी ना क्यों मैंने ब्राइवर को समझा दिया है समझा दिया एक सुंदर गज्रे को तुमने मिट्टी में फेच कर गंदा कर दिया अब दीदी तरह से पैसे देदेगे सुनो क्यों धंदी वाले को तंग कर रहे हो क्या ये धंदे वाला है ये कितने का है 50 रुपया क्यों पहली बार तुम्हें दे रहा था तब दस रुपय का था अब तुने इसे मिट्टी से घंदा कर दिया ना इसलिए 50 रुपया ये ये तो दोके बाजी है 40 रुपय ले लो यार पूरे चाहिए मैंने पूरे का बंदल जाए ये लो फूल कोई बा अच्छी पार्टनर्शीप है ये मेंटेन करते रहा हूं अर ये क्या है अंदर पेपर का बंदल है मदू नहीं घजरा मदू नहीं घजरा बोलके लोगों को धोगा दे रहा मैं तुझे ठोड़ू नहीं रूप जाग घजरे वाले कि कहां पर है सभी मर्जिंसी वाट में कुछ दूख लाएए अंकल मेरा पेछ दुखला है अंकल नहीं बेटी सब कुछ थेख हो जाएगा फिकर मत करों ये सब कैसे हुआ दॉक्टर मिस्टर देवा है वी फुट पोईजन हो गया है हमने स्टमक वाश कर दिया है फिर भी बहुत लोग के अख दीग जितना भी पैसा खर्चों हो जाने दो लेकिन किसी की जान नहीं जाने जाने किसे हुआ अ कैसे हुआ भाई इसका सिम्हें तरका क्या पता सब लोग हंस्ते हुए खना खा रहे थे तो लोग उल्टियां कर रहे थे मिष्टर देवा पैसन लख्वी नानी मर गई ही बख्माँ! हालो! हालो सुनिये मैं आश्रम से बात कर रहा हूं जी बोलिये सर एक बैड न्यूज है क्या है बोलिये तो अम आपकी मा वो नहीं रही कब हो आई अच्छा व आपने फोन किया आज तुपहर को आप तुरंत आ जाईए ठीक है मैं कोशिज करता हूं अरे बापरे आज मंडे है न आप यह पैसे भेशता हूंगा मैं हलो हलो सर अब कुट्टे कमीने तुझे क्या लगता है बे मैंने तुझे तेरे पैसे के लिए फॉन किया था बिलकुर मैं मैं चाहता था कि आखरी बार तो अपनी माँ की शकल देख ले तूंका अच्छा बेठा नहीं है यह मैं जानता ह घर तक रिष्टा राधी तक औरत आती है जंगल तक लड़का आखिर तक कौन आएगा यह कभी कंद्धासन ने लिखा है लेकिन आजकल तो जंगल तक भी लड़काने को तया नहीं हम यहां अनाग की तरह आएथे अगर हमें कुछ हो गया तो कौन देखेगा हम अनाग की तरह मरना नहीं चाहते है भाई तरह सामने जो पॉड़ी जल रहा है न उप फूड़ प्वाइजन से नहीं मरा है हमारे आदमी आश्रम के खाना में कीड़े मारने वाली दवा मिला दिये थे हम नाराएंट अभी तो हमने तुमको खाली एक सैंपल दिखाया है तमज जाओगे तो यह आख्री जान हो हम नहीं समझें तो कोई नहीं बचेगा जब आश्रम चलाने वाले को एतना चर्वी है तो हम तो भाई राज्य चलाने वाला हूं हमको केतना चर्वी होगा अस्ति को जल में पहाव और सुधर्जा जुम जढ़ करा चर्वी होग प्रवी होग प्र बुम पॉर्ज़ूं करता है क्वेशन आप अरे वाब वाब का बात है कि आप कि आप कि आप कि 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 अपर देवा हमतों कुछ और समझे कोई बात में तुम हम तो कम चालाग समझ बेखे और यही तुमारी सबसे बड़ी पुश्य है कि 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 इसलिए हम तुमको अपने बगीचे में दपना रहे हैं सब तुमको अपने बगीचे में दपना रहे हैं अगर तुमको हम अपने बगीचे में दपना रहे हैं जाब अधिए अंदर अंधिरे में तुम अपनी जाते देख नहीं पाऊगे न इसे जे टौच लो और खुछी से जाओ आन्छो और खुम आन्छो और खुम ये और खुम होंगे प्रुपग्टी से अaring का ये गूंदर सक्ता भीरो कि बहुष loीरो में चल्च येचें पुम बंदर स्वें झाला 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 फिर तो इसटा पना है कि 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 तो चाह़ा खाला झाला झाला को जानकी प्रेमिका उमना जानकी साब्धी मैं मातों बोला हूँ हमने देवा का दफनाया तो जिंदा है अधिन देवा कैसे हो गया रहे अरे भी सबंद नहीं आ रहा है उसको वहीं खतम कर दो मुझे खतम करने वाला भी पैदाने हुआ है कि मैं भी जो तक नाओके तो समीश धाड़ कर बाहरा जाओं था कि अधिन आप तो आप तो चाहिए रहा है अधिक तो शिटी कमिशनर किसकी वज़ा से बना है नाराहें दद की वज़ा से हम तुम्हें कमिशनर इसलिए बनवा है ताकि तु हमरे काम आसके आप को ही उसे मारना चाहिए था अरे जुआ नुखी है उस पर सामने से वार करके कोई नहीं जीद सकता है यह देवा गांतर कर दो किस बेसिस पर हम उसका इंकांटर करेंगे सार वह बहुत दिमागवाला है वह कोई भी खून करता है तो उसका सबूत नहीं छूड़ता आपको पता है कि किसी वूपल स्टेशन में उसका इफाया करो साथ जी अपने बोल दिया ना अब दिवा बच नहीं पाएगा क्या करना है मुझे सब पता है हमारा काम चल्जी करें तेवा इंकाउंटर में मरना चाहिए क्या है ये सर सर युमन राइट कमिशन के पाश लोगों को किसे ने किड्नेप कर लिया है कि मैंने आप लोगों किड्नेप की आइंप लिए लिक मीं इंट्रडूज मैंसे लिए आईपिया आज साल पहले आईपिस एक्जाम में और अंदर भी एक चुनून था मैं ट्रिची में पहली बार जॉइन एस्सिंटम कमिशनर में लगया था पहली बार मेरे हाथ में पासपोर्ट का केसा है काम के बहाने वो जाली पासपोर्ट बनवाकर आतकवाद्यों को बाहर भेजता था जिससे इंडिया को काफी दुक्सार होता उसको एरेस्ट करके हमने पहले तो मुझे कोट में पेश करूं पूली स्टेशन में किसी से पूछ तास करते समय किसी का फोन आए तो समझ लो इस प्यारे को छुडाने के लिए किसी कभी इसका ये मतलब होता है मैंने उसके इतना मारा उसके बाद भी वो सच नहीं बोला हुमन ड्राइज कमिशन का सहरा लेकर इमेले इंक्वारी मेट भी मिष्टर इस्वरन पांडियन आपके कस्टडी में स्टिफेन दास नाम का कहदी है इंट्रोगेशन करते समय उसे मार्पिट का टॉर्चर किया गया मासूम लोगों को तक्रीप नहीं होना चाहिए इसकी निसर्कार सी हुमन राइट्स कमिशन बनाया लेकिन इस कमिशन को इस्तिवाल करके कि उन्म बच जाता है किसी के उपर भी एक ब्लैक मार्प एक फायार हो दूर हुमन राइस कमिशन को उसकी मदद कभी नहीं करने चाहिए मुझे सजा मेनी लेकिन मैंने कभी इसकी चितन लेकिन एक सिस्टम को मैं बदल नहीं पा रहा हूं ये खुन नस मेरी मजबूरी मेरा प्रस्टेशन में मुझे मारा हुँ मैं इस खाव को छोड़कर है इस चराने तक को भी सोच किया था उसी समय में अलग तरह कि आखिए उसकी आखों में आख निमाग और तेज़ दिसा कोई हुमरे हमें इससे क्या इस दुनिया वालों कि यहीं अपने सर्षिक्षक के लिए शियर की तरह लड़ा मुझे पसंद मैं अपने पालूम से कुछ नहीं कर पाया था इस दिए मैंने उसे प्यार बनाने का इसला करिया था आज भी पढ़ने वाई लड़की के साथ एक सिक्षक निकलर किया था उसकी माँ में इन पसा कर रूई थी और मैं उस ठीचर को अंदर बंद कर के फीड़ता मगर वाई ज अगर मैं उसको मारता तो मेरा ट्रांस्वर्ण हो जाता है इसलिए मैंने उस दर्की की मारते देवा के पास देजा था उसको प्याएं जुलाई में उस तुष्पूर के कांट में कौन कुन था मैं ठीटर जानता है अगर हमारे लिए कारून की जानगारी के कारण पहुद तो का सामना करना पड़ा है इसलिए मैं टीचर को देवा के पास देजा देवा ने एक ही दिन में वो सारे अध्याजियों के सजा देए रात्ते में चलते हुए अगर काटा चूट जाए तो उसे निकाल कर आगे जाने वाला है उसके रात्ते में काटे जालते जा रहे हैं हमारा डिपार्ट्मेंट कभी ये सूच भी नहीं सकता कि उसने इतने बड़े क्रिमनल को माड़ा बहुत लोगों को उसने सुधा रहा है वो गुड़ा हीना बुजुर्ग की लड़की को कलंग किया वो क्रिमनल राशक का खुटाला करने वाद धर्ब के नाम पर लड़ने वाले अजखवादियों को वापस मुथ्यमंत्री बनना चाहता है वो नारायन दर्श मैंने उसे भी देवा के रासे में डाल दिया ना ले वाक्रा और भाइस पर अत्याचार करें तो आप तुरंट सवाल उठाते एक अच्छी आद्मी के मौत पो रूप मुचे आप लोग इसकी लिए आप न्याय मुर्टी है न्याय दीज़िए हम तो आपको किसीने किड्नाप नहीं किया है हम लोग इक सिख्रेट जगय पे मीटिंग कर रहा है देवा लांकी आदमी के एंचंटर का ओर्डर दिया आप में यस सर आप तुरंट इसे रोपना होगा नहीं तो हम लोग आप पर एक्सन लेंगे थेंक्यू सर्थ अलो मैं आपको कहने पर देवा को इंकाउंटर में खत्म नहीं कर सकते क्यों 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 नहीं खत्म कर सकते अब विजज ने मुझे फोन करके चिताओं नहीं दिए हम तो आपस में बात कर रहे हैं उनको इस बात का पता कैसे चला प्लान करते समय मैं और आप एसपी इश्वरन पंडियन शेखर मूर्ती बस हमी लोग तो थे यह उन्हें कर से पता चला बाईया यह मारे लाइक होगा को नहीं है इधर आवा यह लायक नहीं है नहीं यह लायक है मैं कह रहा हूं ना कि लायक नहीं है मेरा कोई समद्ध नहीं फिर भी मेरे बादे शकल तो फिर्टी लायक होगा कि इसके लायक हूं पोलने जुरट नहीं है थ्र ने थे मैं किसके लाइक हूं मुझे समझ भी नहीं आ रहा है अभी तक तो सब तीक चल रहा था चल लिकाले हो यह क्यों इतना चिल आ रहा है भाई सब्सक्राइब्लाइब इस दो उस देना उसके लिए लाइक नहीं है यह बोल बोल कर आप मुझे बावे थे किसके लायक नहीं हूँ समझ गया तो शारती से काम पर कर पाओंगा ना मैंने लिकाता दो जिए इसके लाइक नहीं होगा अरे का देरा ला उसके लिए लायक नहीं होगा मैं भावी भावी मैं किसके लायक नहीं हूँ प्लीज आभी बता दो ना मैं तुबेचा रहा हूं तो उसके लायक नहीं होगा चलो जाए यहां से अरे क्या तू तो गाउं जाने वाला था इनके दर्वाजे पर खड़े होकर क्या कर रहा है नहीं पापा इस आत्मी ने उस दिन अ हां मेरा बाब पीच के साथ मिलके मुझे मारेगा लगता है प्रवाब ने कुछ बोल दिया ना बात प्रेंग ना अब जाएंसे डाउट कैसे क्लियर होगा बताओ कि तभी तो मालूम पड़ेगा ना मेरा विद्माग कर रहा है तो मेरे दिल को तसली होती थी लेकिन अभी जो मारा उसने बीना कारण बताया मारा अब में शेयर में कैसे काम करूँगा मेरा दिल हमेशा यही जवाल पूछता रहेगा कि मैं किसके लाइक हूं और किसके लाइक नहीं हूं कि हलो मैं देवा बात कर रहा हूं भाई शेयर कैसे तुम यहां नहीं आ रहा रहे हां सब लोग तुम्हारां इंख़ार कर रहे हैं कब आऊगे मैं बात में बताता हूं मा को कुछ भी बोल कर संभार लेना मैं जलते ही आचाहूंब फो कि तुम मुझे पसंद नहीं करता है मैं अच्छी तरह समझता हूँ तुम मुझे दुश्वन समझते हूँ लेकिन मैं वो बिल्कुल नहीं हूँ तुम्हारा दोस्त हो तीन साल पहले तुम पेपर करेक्शन करने के लिए ट्रिची आए थे वहां मैं इसी था बुराय के खिलाफ लड़ना यहीं तुम्हारा गुण है इसलिए मैंने सारे क्रिमिनल्स को तुमसे मिलवा दिया हूँ आज जो तुम इस हालत में हो इसका कारण नहीं हो मुझे माप करते हैं दोस्त क्या हुआ इस लगाएं दत के साथ तुम डबल ग्यम खेल रहे हो हड़ी तुम हमारी खाते हो और पूछ देवा के लिए हिलाते हो अच्छा काम करने के लिए हमारा नाम खराब हो तो भी हमें परवा नहीं डूंट स्टॉप तुम जो भी अच्छा लगे वही करो तुम किसी भी कारण अपना काम मत रुखना दोंट स्टॉप उस नाराइं दत को कहा है नाराइं दत को तुमको अपनी मा जिन्दा चाहिए या नहीं अभी बॉम फटने वाला है अभी जन विसर्जन के लिए गणपती जा रहा है न उसमें बॉम फटने वाला है विसर्जन में जा रहे हैं लोगों में तुम्हारी मा भी है ना अरे आश्रम का गणपती है और उस गणपती के मूर्ती में बॉम रखा है कि वहां सिर्फ तुम्हारी माही नहीं मरेगी वहां बहुत सारे लोग मरेंगे बॉम भटने से कानुन व्यवस्था सही नहीं है यह बोल कर हम इस सरकार को हटा दूंगा और फिर बनूंगा सिये अगर तुम उन लोगों को बचा सकते हो तो जाओ और जाकर बचा लो है हो अखater 가지 बंकर अोप्रू टूंगार टूंगाद तुम अप्रूओा चुम धूदअ हूआा अशही बौदuestas हुआ हुआ है। कि पुर टाओ झाल पर झाल इंब झाल जो एई ते हैं एड शाव, झाल। झाल। कि इंब झाल। कि देसी जाल। कर दिंदा happens के बाइ़ घर्वीजर सब्ड़手 कर दिंदा झाल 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 तुम मुझे ये बताओ क्या अपना पतिकान मुझे जल्दी बहाँ पर पहुशन है जुम झाल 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 और बुलो प्रोपलक्त प्रोब करें लेक्जिप करें वोहाम जनींगार छीजिक पुर्ण कि फॉप प्रिटा कि बुप भाला गालош जिंगा कि फिर्ट एयार है कि पुप सक्षारा कि झाया? क्या हुआ बेटा, खोन निकल रहा है इस भेड में लोकों को मारने के लिए आश्रम के गणपती में बॉम लगाया था बॉम? दप्रानी के ज़रत नहीं है उसे मैंने डिफ्यूस का दिया है किसने रखा वो? बाया आजा, आजा आज मैं तुझे जिन्दा नहीं ठड़ूगा आज हम दुनों में से कोई है की बचेगा देवा, इसे छोड़ना मत इतने लोगों की जान लेनी चाहिए इसने इसे जिन्दा मत छोड़ना आज मा कहती है तुझे जा मार दे उसे अश्चो मोगस्मिति लबब पत्रसाद इम्मया अच्छोडसी दोस्मिका दसन्दे है जिशे बसना अबब अच्छोडसी चाहिए अजडसी जटान अच्छोडसी electr LT अच्छोडसी जिशचोडसी टीकुझे अच्छोड़ना उपरवाला हमेशा ही सहीं साथ करता है आपको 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 एकश करता ही सहीं साथ करता है